Ram Ram. अगर जिम जाते हो तो एक डाउट हमेशा मन में आता होगा, या सोसाइटी ने बना के रखा है कि जिम जाने से आपकी सेक्स लाइफ ख़त्म हो जाती है। सेक्स लाइफ का मतलब ये क्या है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन और या फिर अर्ली डिस्चार्ज, दो जो मेन दिक्कतें होती है वो आ जाती हैं अगर तुम बहुत लंबे समय तक जिम जा रहे हो तो। तो अब इस मिथ को आज ख़त्म करते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप डेली बेसिस पे जिम जाते हो या फिर हफ्ते में आप 300 मिनट के ऊपर वर्कआउट कर रहे हो तो यकीन मानो आपकी जो सेक्स लाइफ है, जो नॉर्मल इंसान है उससे 30% बेहतर होगी। किसमें? वही दो चीज़ें, अर्ली डिस्चार्ज जो होता है वो नहीं होगा, जो आपका इरेक्टाइल डिसफंक्शन है उसमें बहुत हद तक सुधार आ जाएगा अगर आप डेली वर्कआउट करते हो वीकली 300 मिनट के ऊपर। होता क्या है, जब तुम यार वर्कआउट करते हो तो तुम्हारा दिमाग ट्रांसमीटर, न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं जो तुम्हारी बॉडी में, दिमाग में, वो एक तरीके का हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं। कौन से? डोपामिन, सेरोटोनिन, ये सारे हार्मोन क्या करते हैं, ये सारे हार्मोन आपको गुड फील कराते हैं, आपको अच्छा फील कराते हैं। और जब अच्छा फील कराते हैं तो हमारा मूड अच्छा रहता है, तो आप सेक्स पे फोकस कर पाते हो जब भी आपको सेक्स करना होता है तब। तो सेक्स लाइफ आपकी बहुत इंप्रूव होती है। बस आपको क्या करना है, डेली 45 से 50 मिनट का वर्कआउट डेली बेसिस पे करना है। इसके अगेंस्ट अगर हम बात करें कि सेक्स लाइफ जिम जाने से डिस्टर्ब कब होती है, वो दो कंडीशन होती हैं। सबसे पहली चीज़ क्या होती है, जब भी आप वर्कआउट कर रहे होते हो, जिम में बहुत हार्डकोर आपने वर्कआउट किया है, तो उस वर्कआउट को करते समय आप सिर्फ फिजिकली नहीं थक रहे हो, मेंटली भी थक रहे हो, ठीक है। और आपको पता है किसी भी एक्टिविटी में आपको इन्वॉल्व होने के लिए, चाहे वो सेक्स हो या दूसरी भी एक्टिविटी हो, आपकी बॉडी के साथ आपका माइंड भी बहुत फोकस होना चाहिए, तभी आपको उसमें बेहतर परफॉर्मेंस हो पाती है। तो पहली चीज़ तो यही है कि अगर आप बहुत हैवी वर्कआउट कर रहे हो, बहुत इंटेंस वर्कआउट कर रहे हो, तीन तीन चार चार घंटे, उस कंडीशन में हो सकता है आपका उतना मूड ना सही रहे वो करने का, तो उस कंडीशन में डिस्टर्ब होती है सेक्स लाइफ। दूसरी कंडीशन जो वर्स्ट कंडीशन होती है वो होती है जब आप स्टेरॉइड्स लेते हो लंबे समय तक के लिए। जब आप स्टेरॉइड लंबे समय तक के लिए लेते हो तो आपको पता है कि जब आप वर्कआउट करते हो तो आपकी बॉडी बनाती है सॉरी आपकी बॉडी बनाती है टेस्टोस्टेरोन। अब जब आप इंजेक्ट करते हो कोई भी ड्रग तो टेस्टोस्टेरोन नेचुरली नहीं बनते हैं, वो फिर ड्रग की मदद से ही बनते हैं। तो जब आप वो ड्रग लेना एक बार छोड़ते हो तो बॉडी जो नेचुरली टेस्टोस्टेरोन बना रही होती है वो बनाना छोड़ देती है, जिसकी वजह से आपका टेस्टोस्टेरोन डाउन हो जाता है, टेस्टिकल्स जो होते हैं वो श्रिंक होने लगते हैं, और फिर वो दो बड़ी दिक्कतें सामने आती हैं, इरेक्टाइल डिसफंक्शन और अर्ली डिस्चार्ज की। और ये सिर्फ अगर हम बात करें मेन में ही नहीं है, मतलब लड़कों में ही नहीं है, लड़कियों में भी ये होता है कि अगर वो वर्कआउट करती हैं तो उनकी सेक्स लाइफ बूस्ट होती है, पावर बूस्ट होती है, क्योंकि जो टेस्टोस्टेरोन यहाँ पे बूस्ट हो रहा था वहाँ पे एस्ट्रोजन बूस्ट हो रहा है। तो मतलब कहने का ये है कि अगर आप डेली बेसिस पे जिम जा रहे हो, 45 से 50 मिनट का वर्कआउट वीकली कर रहे हो 6 दिन, तो यकीन मानो आपकी सेक्स लाइफ बहुत बेहतर हो जाएगी, यकीन मानो बहुत बेहतर हो जाएगी। इसी की वजह से आपने देखा होगा कि जब भी आप वर्कआउट करके आते हो तो दिन भर थोड़ा सा मूड बना रहता है उस तरीके का, ठीक है, तो वो अलग प्रॉब्लम है। खैर, तो उस तरीके का मूड इसीलिए बना रहता है क्योंकि टेस्टोस्टेरोन आपके हाई रहते हैं उस समय पे। तो बस इतना ही बताना था कि जिम जाने से कोई सेक्स लाइफ डिस्टर्ब नहीं हो रही, आप आराम से जिम करो और यकीन मानो इसमें भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा क्योंकि आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ रहा है। Ram Ram, जय हिंद।